कर दो सकार दोस्तो मैं आशो कुमार महातो एक बार फिर आपकी सामने हाजिर हूं दोस्तो मैं बहुत-बहुत स्वाज़त करता हूं मेरा इस चैनल में दोस्तो आज एक नियम पढ़ेंगे हैं लेकिन शब्के लिए नहीं बहुत जो विग्नर्स हैं । अध्यान कर रहे हैं जो इंग्लिश सीख रहे हैं दोस्तों उनके लिए यह बहुत ही लाहदा आएक विडियो है तो चलिए देखते हैं के करके देखें यहां हम लिखा हम विगें विगेंस बीएंगें प्लस इंफिनिती बोलते हैं फिर स्टार्ट इससाइट यह देखिए इ दोस्तों कभी हम जब इंग्लिस बोल रहे हैं तो हमको बहुत सारा वाक की इस तरह का बोले जरूरत पड़ता है जैसे वह होने लगता है पढ़ने लगता है खाने लगता है तो इस प्रकार का वाकु को ट्रांसलेट करने के लिए क्या नियम होगा वही नियम आज हम लोग हरना है या ही स्टाउट क्राइब तो चले में यारी दाठी इंस तु क्राइब चैवा याल रखिएगा ही बिगिंज क्राइब इस तांट ग्राइब देखिए वह वह हच्छ Michaले लग तो यह परहुंड हों वह हसने लगी उस हिक अ कि और अा या सी स्टांटरों सबांद है क I began to laugh, बच्चा रोने लगा, the child began to cry, या the child started crying, कुछ भी आप बोलेंगे, the child began to cry, चाहे the child started crying, कुछ भी आप बोलेंगे, तो दोस्तो चलेगा, याद रखिएगा इस तरह का बहुत बोलचाल में प्रयोग होता है, तो ये नियम आपको बहुत मदद करेगा, आपको बहुत सारा वाक बनाने के लिए, ध्यान देगा, वह पीता जी को आते देख पढ़ने लगता है, तो वह पीता जी को आते देख पढ़ने लगता है, तो he begins to read when he sees father come, लेकिन बोलचाल की भासा में coming भी बोलते हैं, तो he begins to read when he sees father come, या father coming, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, इसको अगर begins का पर्योग न करके, अगर starts का पर्योग करते हैं, वह सही है, ध्यान देगा, he starts reading when he sees father come, या father coming, या दोस्ते एक चीज़ यहां रुखिएगा, यहां एस जुटा हुआ है, प्रिजेंट इंडिफिनिट टेंस के नियन से यहां, एस जुटा हुआ है, he see if तथक कोई एक नाब रहने पर हम लोग क्या करते हैं, एस या यह यह जोड़ते हैं, तो उसी के अधार पर यहां एस जुटा है, he begins to read when he sees father come, या father coming, अगला देखिए, तुम लिखने लगते हो, यहां देखिए, एस नहीं लिखे हैं, तुम लिखने लगते हो, तो you begin to write, you start writing, कुछ लिए यहां पर देखिए, एस नहीं जुटा है, क्योंकि first person, second person, singular, plural के साथ, third person, plural number के साथ भी, एस यह एस नहीं जुटते हैं, तो you है, इस नहीं जुटा, यहां देखिए, here था, इसलिए, क्या जुटा गया है, एस, तो यार रखिएगा, यह नियम, तो इस तरह से, यह दो चार वाक्य हैं, पर आप बहुत सारा वाक्य खुद बर खुद बनाएएंगा दोस्तों, that's all, thank you.